नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram GK में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान की जनसंख्या, विकास, साक्षरता, लिंगानुपात तथा इनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। और जनसंख्या एक ऐसा टॉपिक है जिससे हर परीक्षा में एक न एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और इन प्रश्नों में से आपको कितने प्रश्न आते थे वो आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर लिखें। तो शुरू करते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो आइए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची एक में जिलों के नाम दे रखे हैं तथा सूची दो में जनसंख्या घनत्व। तो इनमें से हमें सही उत्तर चुनना है। एक तरफ जनसंख्या घनत्व है 2011 की जनगणना के अनुसार और दूसरी तरफ जिलों का नाम दे रखा है। तो सबसे पहले है जोधपुर, और जबकि जोधपुर का जो जनघनत्व है वो है एक सौ इकसठ, तो पहले का हो जाएगा चार, यानी कि ए का हो जाएगा चार। अब इसमें ए ऑप्शन में चार एक में ही है तो इसका पहले उत्तर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर चार। फिर बी का हो जाएगा तीन, यानी कि दो तीन सौ चौहत्तर, अजमेर का हो जाएगा तीन सौ पाँच और भरतपुर हो जाएगा पाँच सौ तीन। तो एक उत्तर हमें अगर पता हो तो भी हम पूरा उत्तर उसको सही कर सकते हैं। जिस प्रकार से जोधपुर का हमें अगर पता है कि एक सौ इकसठ है तो चार नंबर का जो ऑप्शन है वो केवल इस चार नंबर वाले ऑप्शन में ही ए में, ए का चार, तो ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में 2001 की जनगणना के अनुसार महिला साक्षरता दर कितनी थी? तो 2011 की जो जनगणना है इसके अनुसार जो महिला साक्षरता दर कितनी थी, तो महिला साक्षरता दर थी बावन पॉइंट छः छः। ये 2011 की जनगणना के अनुसार सही उत्तर है इसका। और ये सेकंड ग्रेड 2011 में पूछा गया प्रश्न है। सभी प्रश्न सेकंड ग्रेड में पूछे गए प्रश्न हैं और भी कई प्रतियोगी परीक्षा में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जनगणना 2011 के अनुसार लिंगानुपात कितना है, यानी कि प्रति 1000 पुरुषों पे महिलाओं की संख्या कितनी है राजस्थान में। तो 2011 की जो जनगणना है उसके अनुसार राजस्थान में लिंगानुपात है 926। नेक्स्ट है, राजस्थान की पहली जातीय जनगणना प्रस्तावित है, यानी कि कौन सी जो तिथि से जातीय जनगणना प्रस्तावित थी? तो सही उत्तर है इसका 1 नवंबर 2011 से जो पहली जातीय जनगणना प्रस्तावित थी। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का स्थान है। तो ये जनगणना 2011 की है, इसके अनुसार है जो, और ये तब तक है जबकि जो राजस्थान भारत में जो उनतीसवां राज्य बना तेलंगाना, तब तक ही जो भारत में राजस्थान का आठवां स्थान था, लेकिन आंध्र प्रदेश से जो अलग हुआ राज्य तेलंगाना, उसके बाद ये जो राजस्थान का स्थान बदल गया है और इसका सही उत्तर हो जाएगा सातवां स्थान, जबकि पहले तेलंगाना बनने से पहले राजस्थान का स्थान था आठवां। तो ये कन्फ्यूज़न वाला प्रश्न है, लेकिन आपको बता दें कि जो तेलंगाना स्टेट है वो उनतीसवां राज्य बनने के बाद राजस्थान का जो स्थान है वो सातवां बन गया है, जबकि तेलंगाना बनने से पहले या तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होने से पहले राजस्थान का भारत में जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा स्थान था तो आठवां स्थान था। और ये सब भी 2011 की जो सेकंड ग्रेड एग्जाम था उसमें पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है 2001 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला रहा है? तो ये एस एस इंग्लिश जीके का जो second grade paper, second grade का जो जीके का प्रथम पेपर है उसमें पूछा गया प्रश्न है। तो 2001 की जनगणना के अनुसार जो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है वो है जयपुर का। सही उत्तर है जयपुर। और 2011 की जनगणना के अनुसार भी सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जिला है जयपुर। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जाति है की जनसंख्या है? यानी कि कौन सा ऐसा जिला है जिसमें सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या निवास करती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है श्री गंगानगर। श्री गंगानगर। अगला प्रश्न है, ऑप्शन के हिसाब से इसमें सही उत्तर होगा सी, श्री गंगानगर। नेक्स्ट है 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या की साक्षरता दर थी। तो 2001 की पूछ रहा है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, साठ पॉइंट चार एक प्रतिशत दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार इसका सही उत्तर है, साक्षरता है। नेक्स्ट है 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या लगभग कितनी है? तो 2001 की पूछी है तो 2001 का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर एक, पाँच करोड़ पैंसठ लाख इसकी 2001 के अनुसार जनसंख्या है। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि राजस्थान की 2011 के अनुसार जनसंख्या कितनी है 2011 के अनुसार। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, निम्न में से राजस्थान के किस जिले की साक्षरता दर न्यूनतम है? तो ये जो ऑप्शन है जालोर, जैसलमेर, बारां, बांसवाड़ा, इनमें से जो बांसवाड़ा है, ये साक्षरता दर पूछ रहा है 2001 की, तो सही उत्तर हो जाएगा बांसवाड़ा, जबकि 2011 के अनुसार है जो जालोर की। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो प्रश्न नंबर 11 का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर एक, यानी कि डूंगरपुर। डूंगरपुर है जो राजस्थान का सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वाला जिला है, यानी कि यहाँ पर एक हज़ार पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या है जो ज़्यादा है। अगला प्रश्न है 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का लिंगानुपात कितना है? तो 2001 का पूछा है इसमें लिंगानुपात राजस्थान का, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नौ सौ इक्कीस। नौ सौ इक्कीस है जो 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का लिंगानुपात है। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि राजस्थान का जो 2011 की जनगणना है उसके अनुसार राजस्थान का लिंगानुपात कितना है, कितने अंकों की उसमें वृद्धि हुई है। अगला प्रश्न है 2001 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व है, तो इसमें 2001 की जनगणना को आधार मानकर पूछा गया प्रश्न है और इसका सही उत्तर हो जाएगा एक सौ पैंसठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। जबकि जो 2011 है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का जनघनत्व है 200, या कई पुस्तकों में 201 भी इसका उत्तर मिलता है। 200 या 201 है जो इसका सही उत्तर है जनगणना 2011 के अनुसार। अगला प्रश्न है 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान जनसंख्या की दृष्टि से देश का कौन से क्रम का बड़ा राज्य है? तो ये रिपीट क्वेश्चन है पंद्रहवा, इसकी चर्चा हमने ऊपर की थी और उस पर जो 2011 की जनगणना है उसके अनुसार तो राजस्थान को देश में आठवां स्थान माना गया है, लेकिन जो उनतीसवां राज्य बना है तेलंगाना, उसके बाद में है जो राजस्थान का स्थान सातवां हो गया है। तो ये थोड़ा इसमें ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक मुस्लिम जनसंख्या है? अजमेर, जैसलमेर, सवाई माधोपुर, इनमें से किस जिले की सर्वाधिक जनसंख्या मुस्लिम है? तो देख लीजिए इसमें चार में से कौन सा उत्तर सही है। प्रश्न नंबर सोलह का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो, यानी कि जैसलमेर जो जिला है पाकिस्तान की सीमा से लगा हुआ जिला, इस जिले में जो मुस्लिम जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। ये चार ऑप्शन है, इनमें से आपको लिखना है कि नवाबों की नगरी किसे कहा जाता है, नवाबों की नगरी किसको कहा जाता है। सबसे ज़्यादा मुस्लिम जनसंख्या जैसलमेर में है और इन चार ऑप्शन में से ही आपको बताना है कि नवाबों की नगरी किसको कहा जाता है। ऑप्शन है अजमेर, जैसलमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। अगला प्रश्न है दो हज़ार जनगणना के किस वर्ष में सर्वाधिक जनसंख्या दशकीय वृद्धि दर अंकित की गई थी? कि कौन से वर्ष में जो जनसंख्या का जो दशकीय वृद्धि दर है वो सर्वाधिक हुआ था? तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ इक्यासी में सबसे ज़्यादा है जो दशकीय वृद्धि दर अंकित की गई थी। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 के अनुसार राजस्थान में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना था? और ये अभी भी कई प्रतियोगी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो सही उत्तर हो जाएगा चौबीस पॉइंट नौ जीरो इसका सही उत्तर है। आपको राजस्थान की ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कमेंट बॉक्स में लिखना है। नगरीय जनसंख्या तो चौबीस पॉइंट नौ है, नौ जीरो है। आपको राजस्थान की जो ग्रामीण जनसंख्या है उसका प्रतिशत आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या जो गणना है जनगणना 2011 उसके अनुसार राजस्थान का जनसंख्या घनत्व अवरोही क्रम में लिखी है, यानी कि घटते हुए क्रम में आपको लिखना है जनसंख्या का घनत्व। तो जो ऑप्शन नंबर बी है या ऑप्शन नंबर दो है, जयपुर, भरतपुर, दौसा और अलवर, ये जो इसका सही क्रम है। तथा आपको अगर पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि जो जयपुर का जो जनघनत्व है वो कितना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार कौन सा एक जिला जीरो से छः आयु वर्ग में सर्वाधिक लिंगानुपात रखता है? तो इक्कीसवें का सही उत्तर होगा बांसवाड़ा। बांसवाड़ा में जीरो से छः की जो है वो लिंगानुपात है वो सर्वाधिक है। नेक्स्ट है, भारत सरकार एवं राजस्थान सरकार द्वारा 25 मई 2013 को प्रस्तुत जनगणना आंकड़ों के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों का सम्मिलित जनसंख्या कितनी है? यानी कि S C plus S T, इन दोनों को मिला के राजस्थान की जनसंख्या कितनी है? तो प्रश्न नंबर 22 का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, इकतीस पॉइंट तीन इसका सही उत्तर है। इकतीस पॉइंट तीन प्रतिशत है। अगर एस सी और एस टी दोनों की जनसंख्या को मिला दें तो राजस्थान की कुल जनसंख्या का ये प्रतिशत है। नेक्स्ट है, राजस्थान में निम्नलिखित जिला समूह में कौन सा 2011 की जनगणना के अनुसार 100 से कम जनसंख्या घनत्व वाला समूह है? यानी कि ऐसा कौन सा है जो 2011 की जनगणना के अनुसार 100 से कम लिंगानुपात वाला समूह है?
तो प्रश्न नंबर जो चौबीस है उसका सही उत्तर है बी, जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर। जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर ये जो ऐसे जिले हैं जो सौ से भी कम जनसंख्या घनत्व रखते हैं। तो इनमें से सबसे कम जो जनसंख्या घनत्व है, सबसे कम वो किस जिले का है और कितना है वो भी आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि विश्व की जनसंख्या जो जनगणना हुई 2011-12 में, उसकी जो कुल जनसंख्या है उसका कितना प्रतिशत भाग या कितना प्रतिशत अंश राजस्थान की जनसंख्या का है? तो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये। तो इसका सही उत्तर है एक प्रतिशत, यानी कि विश्व का जो एक प्रतिशत जनसंख्या है वो राजस्थान में निवास करता है। अगला प्रश्न छब्बीसवां, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक कुल जनसंख्या वाले जिलों का अवरोही क्रम में जमाए। तो सबसे ज़्यादा है जो जनसंख्या किन जिलों की थी उनको अवरोही क्रम में यानी कि घटते हुए क्रम में इनको जमाना है। तो इसका उत्तर मैं आपको डायरेक्ट बता दूं, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी या ऑप्शन नंबर दो, अलवर, जयपुर, जोधपुर, अलवर और नागौर। ये है जो चार ऐसे जिले हैं जिनकी जनसंख्या सर्वाधिक है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किन दो जिलों की कुल जनसंख्या में सबसे कम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत रखते हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा बीकानेर और नागौर में अनुसूचित जनजाति की जो प्रतिशत है वो सबसे कम है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में लिंगानुपात के बारे में कौन से कथन है जो सही है, इन पर हमें बताना है। तो 2011 में जो जन लिंगानुपात था वो राष्ट्रीय लिंगानुपात से कम था। नेक्स्ट है 2011 में राजस्थान के सभी जिलों के लिंगानुपात सौ सॉरी हज़ार से कम था। अगला है 2011 में राजस्थान के सभी जिलों में ग्रामीण क्षेत्र में यानी कि पाली जिले को छोड़कर लिंगानुपात एक हज़ार से कम था। नेक्स्ट है 2011 में राजस्थान के सभी जिलों का शहरी क्षेत्रों में धौलपुर को छोड़कर लिंगानुपात एक हज़ार से कम था। तो इसमें ऑप्शन नंबर चार को छोड़कर बाकी तीनों है जो सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये तीन है जो सही है। 2011 का जो जनगणना है उसमें लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से कम था।
सभी जिलों का लिंगानुपात एक हज़ार से कम था और पाली को छोड़कर बाकी ग्रामीण क्षेत्रों में लिंगानुपात है जो एक हज़ार से कम था। तो ये तो थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में देखो पूछे गए प्रश्न हैं, जो आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में जैसे सेकंड ग्रेड, फ़र्स्ट ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने सभी प्यारे दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। व्हाट्सएप, फेसबुक ग्रुप में इसको शेयर कर दें तथा वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे मेरे को भी मोटिवेट मिलता है, मोटिवेशन मिलता है। तो कमेंट करके बताएँ कि आपको इन अट्ठाईस प्रश्नों में से कितने प्रश्न आते थे। तो धन्यवाद, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।